प्रधानमंत्री narendra modi ने आज uttar pradesh के Sambhal जिले में kalki dham का शिलान्यास किया। ये मंदिर कल्कि धाम निर्माण ट्रस्ट द्वारा बनवाया जा रहा है, जिसके अध्यक्ष आचार्य प्रमोद कृष्णम हैं। Sambhal में कल्कि धाम के शिलान्यास कार्यक्रम के दौरान pm modi के साथ-साथ सीएम योगी आदित्यनाथ और आचार्य प्रमोद कृष्णम भी साथ रहे। pm modi ने शिलान्यास कार्यक्रम के दौरान अपने संबोधन में कहा, आज यूपी की धरती से भक्ति, भाव और अध्यात्म की एक और धारा प्रवाहित होने की लालायत है। आज पूज्य संतों की साधना और जनमानस की भावना से एक और पवित्र धाम की नींव रखी जा रही है। मुझे विश्वास है कि kalki dham भारतीय आस्था के एक और विराट केंद्र के रूप में उभर कर सामने आएगा। इसके साथ ही आचार्य प्रमोद कृष्णम ने भी अपने संबोधन में pm modi की तारीफ की और कहा कि पीएम narendra modi गैरों को अपना बनाने का काम कर रहे हैं। कुछ ऐसे अभागे नेता हैं जो अपनों को भी गैर बनाने का काम कर रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कल्कि मंदिर किस भगवान से जुड़ा है और इसकी खासियत क्या-क्या है? नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हर्षल। आइए जानते हैं। kalki dham मंदिर भगवान विष्णु के दसवें अवतार भगवान कल्कि को समर्पित है। इस मंदिर में एक नहीं बल्कि दस गर्भगृह होंगे। इस मंदिर में भगवान विष्णु के दस अवतारों के दस अलग-अलग गर्भगृह स्थापित किए जाएंगे। इसका निर्माण उसी गुलाबी रंग के पत्थर से किया जाएगा जिसका उपयोग सोमनाथ मंदिर और अयोध्या के राम मंदिर के निर्माण में किया गया था। अयोध्या के राम मंदिर की तरह इस मंदिर के निर्माण में स्टील या लोहे के फ्रेम का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। मंदिर की ऊंचाई एक सौ आठ फीट होगी। यहाँ अड़सठ तीर्थ स्थापित किए जाएंगे। kalki dham मंदिर का निर्माण लगभग पाँच एकड़ भूमि पर किया जाएगा। kalki dham को बनने में लगभग पाँच साल का समय लग सकता है।